पॉलिन ट्यूब जनरेट होती है और पॉलिन ट्यूब अपना ग्रोथ मूवमेंट शो करती है पॉजिटिवली उस केमिकल की तरफ, और वो धीरे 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 ओवरी के अंदर पहुंच जाता है, यानी कि वो उसका एड्रेस बता रहा है पूरा कि इधर आना है भैया, इधर से केमिकल रिलीज हो रहा है, इधर की तरफ जाना है। इसको हम कहेंगे Chemotropism. हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं कि सभी बेहतर होंगे और बहुत बहुत स्वागत है आपका लेक्चर नंबर टू पार्ट टू में। तो जैसा कि आपको पता है, कुछ टेक्निकल इश्यू की वजह से जो लास्ट वाला लेक्चर था वो पूरा सेव नहीं हो पाया था और आधा ही लेक्चर वो रिकॉर्ड हो पाया। बड़ा ही अफसोस हुआ, काफ़ी अच्छा लेक्चर रिकॉर्ड किया था, तो उसी का पार्ट टू जो उसमें हम नहीं कंप्लीट कर पाए थे उसको आज हम कंप्लीट करेंगे। इससे पहले हम पढ़ चुके हैं असेक्सुअल Reproduction का पूरा complete part, sexual reproduction in angiosperm यानी कि फ्लावरिंग प्लांट हमने स्टार्ट किया था और इसमें हमने बहुत डीप में पढ़ा था सेक्सुअल और असेक्सुअल Reproduction का क्या डिफरेंस होता है, माइटोसिस एंड माइटोटिक या फिर दूसरी लैंग्वेज में हम कहें मियोसिस एंड मियोटिक के बीच में क्या डिफरेंस होता है और मियोसिस और माइटोटिक सेल डिवीजन क्या होते हैं। Flowering Plants हमने स्टार्ट ही किया था, बट उसके बाद कुछ टेक्निकल इशू आए और वो सारी मेहनत खराब हो गई अनफॉर्चुनेटली। तो वही उसका यानी कि लेक्चर नंबर टू का ये पार्ट टू आज हमें दोबारा रिकॉर्ड करना पड़ रहा है। तो बिना टाइम वेस्ट किए हम स्टार्ट करेंगे। तो इसमें मैंने आपको थोड़ा सा समझा दिया था कि फूल वही तोड़ने की और देने की चीज नहीं है, क्योंकि वो अट्रैक्टिव होता है पॉलिनेटिंग एजेंट्स को अट्रैक्ट करने के लिए। तो एक बार हम इसका रिकैप कर लेते हैं। तो जैसा कि आपको आपकी स्क्रीन पर डायग्राम दिखाई दे ही रहा है कि sexual reproduction in flowering plants, इनको हम angiosperms भी कहते हैं। जो फ्लावर प्रोड्यूसिंग प्लांट होते हैं वो angiosperms भी कहलाते हैं, और जो फ्लावर प्रोड्यूस नहीं करते वो जिम्नोस्पर्म कहलाते हैं। फ्लावरिंग प्लांट यानी कि जो प्लांट का फूल होता है, फ्लावर होता है, वो उनका रिप्रोडक्टिव पार्ट है। ये मैंने पढ़ा दिया था, फिर भी एक रिकैप करा देते हैं लेक्चर को जरा एक्सेलरेट करने के लिए। मेनली चार पार्ट होते हैं इसके अंदर, sepals, petals, stamen and pistil. Sepal के बारे में हम डिटेल में आगे बात करेंगे, पेटल्स के बारे में भी हम डिटेल में आगे बात करेंगे। Stamen फ्लावर का मेल पार्ट होता है, याद रखिएगा, the male part of the flower is known as stamen and the female part of the flower is known as pistil, या फिर इसका दूसरा नाम Carpel है। मेरे साथ आप पढ़ रहे हैं बायोलॉजी और मैं हूं आपका मेंटोर फरमान मलिक, और ये आपका है प्यारा सा चैनल fmmaths. मैथ्स में बायोलॉजी पढ़ना थोड़ा सा अजीब है, बट मैथ्स मेरा फेवरेट है, इसलिए नाम मैंने मैथ्स रख दिया। हो सकता है फ्यूचर में चेंज हो जाए, बट अभी तो मैथ्स है, बाकी स्टडी हम यहाँ पर ओवरऑल करते हैं। ठीक हो गई बात। तो ये सब हम आपको थोड़ा सा ब्रीफ इंट्रोडक्शन मैंने दे दिया था। एक कहना चाहिए डायग्राम आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है किसी फ्लावर का, ऑर्डिनरी फ्लावर का। तो अब मेल और फीमेल पार्ट में भी अलग-अलग पार्ट होते हैं। तो मेल पार्ट में हमें दो पार्ट मिलेंगे। यहां से ये जो आपको दिखाई दे रहे हैं, ये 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 जिसपे मैं टिक कर रहा हूं रेड वाले, ये सारे मेल पार्ट हैं, और ये जो बीच में दिखाई दे रहा है ये फीमेल पार्ट है, जिसको Carpel या हम लोग Pistil बोल रहे हैं।
और ये जो फ्लावर की हरी हरी जो पत्तियां हैं, जब फ्लावर बड फॉर्म में होता है, मैं आगे अभी दिखाऊंगा, यानी कि जब फूल कली होता है, कली कहते हैं ना लोकल लैंग्वेज में, या बड फॉर्म में होता है, तो वो जो ग्रीन कलर की लीव्स होती हैं जो उसको प्रोटेक्ट करती है। पढ़ तो सभी ने लिया है, बट क्या आपको इसका फंक्शन पता है? क्या आपको पता है कैलिक्स किसको कहते हैं? क्या आपको पता है कोरोला किसको कहते हैं? एंड्रोइसियम किसको कहते हैं? जिम्नोइसियम किसको कहते हैं? जब मैंने लेक्चर स्टार्ट किया था तब भी मैंने आपसे पूछा था कि अगर ये सारी बातें आपको पता है तो आप इस लेक्चर को हाई स्पीड में स्किप भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। बट अगर ये सब आपको पता नहीं है, हम सिलेबस की तो बात करते ही हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की बात तो करते ही हैं, लेकिन साथ में हम हायर फैक्ट्स की भी बात करते हैं जो आपको हायर स्टडीज में बहुत हेल्प करेंगे, जो बच्चे आगे प्लान कर रहे हैं नीट का। ठीक है, तो इतनी जानकारी मेरे हिसाब से टेंथ क्लास में उन्हें होनी चाहिए, स्ट्रॉन्ग बेस होना चाहिए। अब ये लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन है फ्लावर का, जो डायग्राम हमें पेपर में बनाना है, ये वो डायग्राम है जो अब थ्री मार्क्स में, मैं पहले मैंने क्या कहा था कि भाई एग्जाम ओरिएंटेड प्रिपरेशन भी होनी चाहिए, तो थ्री मार्क्स में सीबीएसई ने लास्ट दस साल में कम से कम पांच बार ये सवाल या चार बार ये सवाल पूछा है कि draw the longitudinal section of a flower and label its part and label its part. तो ये डायग्राम आप बना सकते हैं। जो फ्लावर की ये कलरफुल पत्तियां जो होती हैं, फूलों की जो पत्तियां होती हैं, फूलों की पत्तियां, उसको हम कहते हैं Petals. ये जो अभी मैंने लिखा था Petals, और सारे Petals के ग्रुप को अगर मिला लें तो इसी को कोरोला कहा जाता है। ये जो ग्रीन लीफ है जब बड फॉर्म में फ्लावर को प्रोटेक्ट करती हैं, इनको Sepals बोलते हैं, और the group of sepals together called calyx. They protect the flower in the bud form from insect, from कहना चाहिए adverse weather condition. Sir petal का क्या फंक्शन है? तो Petals को मैंने बता दिया कोरोला बोलते हैं पूरे ग्रुप को, और Petals क्या करते हैं, मेल और फीमेल पार्ट इन्हीं के बीच में रहते हैं। ये Petals हो गया और Petals के बीच में मेल और फीमेल पार्ट खड़े होते हैं, जैसा कि आपको दिखाई दे रहा है, यानी कि they also protect reproductive parts of the flower, petals. और दूसरा ये फ्रेग्रेंस होती है इनके पास, और ये देखने में बड़े खूबसूरत कलरफुल होते हैं, जो कि क्रोमोप्लास्ट की वजह से होता है। तो they attract pollinating agent towards themselves for pollination. तो मैंने आपको बताया कि Stamen के अंदर दो पार्ट आपको मिलेंगे, एंथर और फिलामेंट। ये फिलामेंट इसको सपोर्ट करता है, और ये जो ऊपर वाला बड फॉर्म में आपको दिखाई दे रहा है ये एंथर कहलाता है, और इस एंथर के अंदर पॉलिन ग्रेन्स होते हैं छोटे छोटे <clears throat> और उन पॉलिन ग्रेन्स के अंदर ही मेल गैमेट होता है फ्लावर का। ये जो बीच वाला पार्ट है इसको हम कहते हैं Carpel या Pistil. ये फीमेल पार्ट है फ्लावर का। इसका ऊपर वाला पार्ट जो स्टिकी स्टिकी पार्ट्स होता है, क्यों होता है स्टिकी, मैं सब बताऊंगा एक एक बात।
इसको स्टिग्मा कहते हैं। और ये जो बीच में लंबी सी ट्यूब आपको दिखाई दे रही है जो बड़े स्टाइल में खड़ी हुई है, इसलिए इसका नाम ही स्टाइल है। और उसके बाद ये जो थोड़ा सा आपको स्फेरिकल पार्ट जो दिखाई देगा, इसी के अंदर होता है ओव्यूल, और ओव्यूल के अंदर होते हैं फीमेल गैमेट ओवम। और ये जो पूरा पार्ट है ये है ओवरी। जैसे कि ह्यूमन फीमेल के अंदर ओवरी एग रिलीज करती है और फीमेल सेक्स हार्मोन रिलीज करती है, इसी तरीके से ये फ्लावर के अंदर भी ओवरी होती है और बाद में ये फ्रूट बन जाती है, जो हम आगे डिस्कस करेंगे। और ये जो पूरा फ्लावर है, जिस बेस पर ये रखा हुआ ये बेस, ये जो फ्लावर का बेस है जिससे सारे पार्ट जुड़े हैं, इसको बोलते हैं रिसेप्टेकल, रिसेप्टेकल बोलते हैं। और ये जो फ्लावर का कहना चाहिए वुडी हल्का सा ग्रीन टाइप का जो स्टेम है, इसको पेटियोल बोलते हैं। और अगर लोकल लैंग्वेज में बात करें तो कहते हैं फूल का या किसी भी फल का डंठल, डंठल वैसे कहते हैं, या अदरवाइज इंग्लिश में इसको बोलेंगे, बायोलॉजी में इसको बोलेंगे पेटियोल। ठीक हो गई बात। तो एक फ्लावर का आपको आइडिया लग चुका है, पूरी लेबलिंग आपको पता चल चुकी है, कौन सा मेल पार्ट है, कौन सा फीमेल पार्ट है, मेल के कितने पार्ट हैं, फीमेल के कितने पार्ट हैं। अब ये मैंने डायग्राम आपको इसलिए दिखा रहा हूं, नोटबुक लेकर I hope आप बैठे होंगे और इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ये वो डायग्राम है जो थ्री मार्क्स में क्वेश्चन आता है और आपको एग्जाम में बनाकर आना है। बहुत सिंपल है, ये तो मैं भी बना लेता हूँ, ठीक है, as a teacher of mathematics ये तो मैं भी बना लेता हूँ, अच्छा डायग्राम बन जाता है, लेकिन अभी यहाँ बना बनाया देख रहे हैं। तो ये जो पार्ट आपको दिखाई दे रहा है ये Sepals है, ये वाले जो दो निकाले हैं ये Sepals है। Petals को इसमें दिखाया नहीं है वैसे, हालांकि एक इस तरीके से ऐसे कर दो तो ये Petals भी आ जाएंगे, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, इस तरीके से Petals भी हो जाएंगे। ये पूरा आपका रिसेप्टेकल हो गया जिसके ऊपर ये रखा हुआ है, लेकिन काम काम की बातें करेंगे। मेल पार्ट इसमें आपको दिखाई दे रहे होंगे, मेल पार्ट <clears throat> ये वाले, ये एंथर हो गया और ये फिलामेंट हो गया, दोनों को मिला के Stamen कहते हैं। लेबलिंग आप आराम से कर लेंगे। अब ये फीमेल पार्ट है, Pistil या Carpel, ऊपर वाले पार्ट को स्टिग्मा, बीच वाले पार्ट को स्टाइल, और ये पूरा आपका ओवरी, ओवरी के अंदर ओव्यूल। अच्छा पेटल है, दिखाई दे रहा है भाई, पेटल भी है। ये लंबी सी जो फूल की पत्ती है, ये लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन कहलाता है फ्लावर का, साइड से देखने पे ऐसा दिखाई देगा, है ना। अब ऐसा वाला तो एग्जाम में कैसे बनाओगे, ये जो पीछे मैं दिखा रहा था इसको एग्जाम में कैसे बनाओगे। हाँ, गर्ल्स की ड्राइंग अच्छी होती है तो हो सकता है बना दे, हो नहीं सकता है बना देंगी वो। <laughs> तो आपको लग रहा है आप ऐसा बना सकते हैं, बिल्कुल बिंदास बना दीजिए, अदरवाइज इससे भी काम चल जाएगा, मार्क्स आपको उतने ही मिलेंगे जितने मिलने चाहिए, ठीक है। <clears throat> तो ये लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन है और एग्जाम में भी इस नाम से ही आया कि draw the longitudinal section of a flower या और angiosperms. तो angiosperms भी आपको पता होना चाहिए, पता लगे फ्लावर आ गया तो, तो बना लिया, angiosperms नाम पूछ रहे हैं तो बच्चों को पता ही नहीं है।
तो स्टडी करिए, पता लगे एक छोटे से पॉइंट की वजह से आपका क्वेश्चन ही मिस हो जाए और पूरी मेहनत ही खराब हो जाए, मैं तो ऐसा बोलता हूँ। तो क्यों ना थोड़ा सा और टाइम लगा के डिटेल में स्टडी कर ली जाए, जिससे अगर क्वेश्चन किसी दूसरी लैंग्वेज में भी आ जाता है तब भी हम कर पाए। ये एक मेजर चैलेंज है हमारे बच्चों के लिए आजकल। थोड़ा बहुत पढ़ पढ़ा के सोचते हैं काम हो जाएगा, बट मैं बोलता हूँ कि स्टडी में बीच का रास्ता है ही नहीं। या तो आप कंप्लीटली इन है या आप कंप्लीटली आउट हैं, बीच का कोई रास्ता ही नहीं है कि इतना करके कर लेंगे इतना छोड़ देंगे। बिना बेसिक के कैसे करोगे भाई? मेल पार्ट फीमेल पार्ट पता नहीं है, एंथर स्टिग्मा कर लेंगे, तो वही Stamen पूछ लिया उसने तो क्या करोगे? तो बात को समझिए, आधी अधूरी नॉलेज बिना नॉलेज, जीरो नॉलेज से भी खतरनाक है। अब देखिए मैंने कहा था डिटेल में बात करेंगे। Stamen is the male reproductive part and produces pollen grain that contains the male gamete. अब ये देखिए, ये सिर्फ मेल पार्ट का डायग्राम आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है, जो छोटे-छोटे मेल पार्ट यहाँ पे आपको दिखाई दे रहे थे। अब सिर्फ मेल पार्ट आपको दिखाई दे रहा होगा। यहाँ पे डिटेल में मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। हर Stamen के अंदर आपको दो पार्ट मिलेंगे। उसकी जो नीचे वाली ट्यूब है जो उसको सपोर्ट करती है दैट इज कॉल्ड फिलामेंट, और जो उसका अपर पार्ट है दैट इज कॉल्ड एंथर। अगर एंथर को हम कट करें तो चार बॉक्स इसके अंदर दिखाई देंगे। भैया मेल गैमेट है, बहुत प्रोटेक्शन के अंदर रखा हुआ है, अदरवाइज तो मौसम से, वेदर से, इंसेक्ट से तो वो नुकसान पहुंच सकता है। तो अगर हम इसको कट करें तो चार इसके अंदर बॉक्स होते हैं और इसके अंदर होते हैं, इनको कहते हैं पॉलन सैक, और इनके अंदर रहता है पॉलन ग्रेन। ये आप देखिए, अगर मैं यहाँ से पॉलन सैक को कट कर दूं, ये छोटी-छोटी जो बॉल्स आपको दिखाई दे रही हैं यही है आपकी पॉलन ग्रेन। और ये जिस बॉक्स के अंदर बंद है उसको कहते हैं माइक्रोस्पोरेंजिया। बहुत ही छोटा सा ये बॉक्स होता है, बहुत ही छोटा सा। अब एक बात जो मैंने आपको बताई थी कि ये एंड्रोइशियम क्या है, बायोलॉजी पढ़ने वाला बच्चा जो हायर स्टडी करना चाहता है बायोलॉजी में, उसको पता होना चाहिए। Male part of the flower is called stamen and it is also called androecium in biological nomenclature. Biological nomenclature में इसको एंड्रोइशियम भी कहा जाता है। तो आपको समझ में आ गई होगी, Stamen फ्लावर का मेल पार्ट होता है, याद कर लीजिए, पढ़ते पढ़ते याद हो जाना चाहिए, इस लेक्चर को देख के बात खत्म। अब एग्जाम में आ जाएगा, सीधा लिख देंगे, एक बार रिवीजन करेंगे, दैट्स ऑल। Stamen जो है वो मेल पार्ट है रिप्रोडक्टिव सिस्टम का, किसके? angiosperms के। इसमें दो पार्ट होते हैं, फिलामेंट और एंथर। फिलामेंट एक ट्यूब होती है जो एंथर को सपोर्ट करती है, और एंथर के अंदर होते हैं पॉलन ग्रेन जो पॉलन सैक के अंदर बंद होते हैं। टेंथ क्लास के लेवल की बुक में इतने डिटेल में आपको नहीं मिलेगा। और पॉलन ग्रेन के अंदर मेल गैमेट प्रेजेंट होता है। Pollination, जब कोई इंसेक्ट इनके ऊपर बैठता है तो वो पॉलन ग्रेन उसके पैरों पे चिपक जाते हैं, उसके पैरों पे चिपक जाते हैं, लेग्स पे उसके चिपक जाते हैं। फिर वही पॉलन, वही अगर इंसेक्ट किसी दूसरे पौधे पर जाके बैठता है, स्टिग्मा पे वो टकराता है, तो स्टिग्मा स्टिकी स्टिकी होता है, तो वो सारे पॉलन ग्रेन को अपनी तरफ चिपका लेता है। तो यही है pollination.
जिसको हम अभी आगे डिटेल में पढ़ेंगे। ये तो मैं आपको ऐसे ही सप्लीमेंट्री बता रहा हूं पढ़ाते पढ़ाते। तो this is all about the male part of the flower. Androecium word आप याद रखिएगा, androecium, male part of the flower is also known as androecium. <clears throat> Carpel और pistil is called female reproductive part and produces ovule that contain female gametes. अगर Carpel के बारे में लिखने को आता है, इसमें तीन पार्ट होते हैं बच्चों, स्टिग्मा, स्टाइल, ओवरी। सिर्फ फीमेल पार्ट का भी डायग्राम सीबीएसई ने बनाने को दिया है with pollen tube, pollen tube के germination के साथ दिया है, तो वो हम डायग्राम आपको आगे दिखाएंगे पॉलन ट्यूब के germination के साथ, जो कि आपको ये दिखाई दे रहा है। बट अगर आपको थोड़ा बहुत आइडिया है तो आप डायग्राम खुद क्रिएट कर सकते हैं, इसलिए इस डायग्राम को बहुत ध्यान से देख लें। स्ट्रक्चर ऑफ Carpel या Pistil, तो इसके तीन पार्ट थे। सबसे ऊपर वाला पार्ट स्टिग्मा जो लिटिल स्टिकी होता है, फिर जो ट्यूब है इसको सपोर्ट कर रही है that is called style, और फिर जो इसका नीचे वाला सॉलिन पार्ट है जो थोड़ा सा फूला हुआ पार्ट है that is called ovary. और ओवरी के अंदर होते हैं ओव्यूल, और ओव्यूल के अंदर ओवम यानी कि फीमेल एग। तो this is all about carpel. But एक बात यहां पर जो आपको सीखने की है, जिम्नोशियम। ये क्या बता रहे हैं sir? <laughs> Gymnoecium is female part of the flower. जिसको आप Carpel बोल रहे थे, जिसको आप Carpel बोल रहे थे उसको जिम्नोशियम भी कहते हैं बायोलॉजिकल नॉमेनक्लेचर के अंदर। बायोलॉजिकल नॉमेनक्लेचर में carpel is also known as gymnoecium या female part of female part of the flower is also known as gymnoecium. ये आपको बुक्स में टेंथ लेवल की तो नहीं मिलेगा, तो इसको आप रखिए एज सप्लीमेंट्री नॉलेज, अपने नोट्स में इसको ऐड करिए। पर्पस ऑफ the sepal, मैंने कहा था कोई चीज भी बेकार नहीं है, कोई चीज भी बेवजह नहीं है। Sepals का बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन है। पूरा अगर क्वेश्चन मैं बोल रहा हूं ना कि अगर आप ये लेक्चर देख लेते हैं और इसको थोड़ा सा कहना चाहिए नोट्स वोट्स बना लेते हैं अपने मेहनत से, थोड़ा सा इंटरेस्ट लेके अगर आप ये कंप्लीट कर लेंगे तो मुझे नहीं लगता है कि फिर कुछ और पढ़ने की जरूरत आपको रह जाएगी। इस लेवल से मैं आपको लेकर चल रहा हूँ अकॉर्डिंग टू मी। अब कुछ प्रॉब्लम होती बच्चों के साथ, डिटॉल और लाइफ बॉय भी हंड्रेड परसेंट गारंटी नहीं देता है ना, वो उस पर टीवी पे ऐड आता है, वो सारे जर्म्स लाइफ बॉय दे 99.9% जर्म से छुटकारा। हालांकि हंड्रेड बोलते हैं, लेकिन वो जब ऐसा करके आ, कहना चाहिए स्वाइप होता है ना, तो उसमें एक जर्म रह जाता है। देखा आपने, एक जर्म रह जाता है, क्योंकि वगैरह हंड्रेड परसेंट तो हम भी गारंटी नहीं दे रहे हैं। तो बाकी आपकी मेहनत के ऊपर डिपेंड करेगा बच्चा लोग कि आपको कितना इंटरेस्ट आ रहा है पढ़ाई में। तो ये सारी चीजें मुझे लगता है रीजन जब बच्चों को पता चलते हैं, रट्टू वाली पढ़ाई खत्म होती है तो इंटरेस्ट तो आता है। तो ये जो आपको दिखाई दे रहे हैं ना, ये ये लगभग पांच छह होते हैं नंबर में। जब मैंने बोला था ना फ्लावर जब बर्ड फॉर्म में होता है, तो ये उसको बैड वेदर कंडीशन से और जो भी उसको खराब करता है, मान लो बारिश आ गई बहुत ज्यादा तेज, ओले पड़ गए, तो ये जो Sepals है ये फ्लावर को प्रोटेक्शन देते हैं।
Sepals are leaf-like part that enclose the flower bud. They are located at the lower part of the flower. The sepals fold over and protect the closed bud from weather or injuries while developing. जब फ्लावर का डेवलपमेंट हो रहा होता है तो Sepals उसको प्रोटेक्शन प्रोवाइड कराता है। Usually there are 2 और 5 Sepals on a flower, but मैंने आपसे क्या कहा था, सारे Sepals को अगर हम मिला लें, the group of sepals is known as calyx. Remember my, remember my this word, हाँ? <laughs> रिमेंबर दिस वर्ड कि भैया कैलिक्स नहीं पता है किसी भी बच्चे को 10th क्लास के लेवल पे, आप ये बात यकीन मानिए, पूछ के देखिएगा आप अपने क्लासमेट से, सेपल ही नहीं पढ़ रहे हैं वो तो कैलिक्स क्या पढ़ेंगे। तो इस बात को याद रखिएगा, सारे Sepals को अगर हम मिला लेते हैं कैलिक्स कहलाता है। फंक्शन क्या है वो मैंने आपको बता दिया। Purpose of the petal, petal का क्या पर्पस है, पेटल का क्या काम है। अब काम मैंने क्या बताया था आपको कि फूल खूबसूरत है मगर देने के लिए नहीं, वो अपने लिए खूबसूरत है, है ना। Petals में से खुशबू आती है लेकिन आपके लिए नहीं, वो उसके अपने लिए है। तो Petals क्या करते हैं, the main job of the petals is to attract humming birds and insect so that pollination may occur. Pollination क्या होता है? Transfer of pollen grain from the anther to the stigma. Detail में अभी आगे बात कर ही लेंगे, अदरवाइज हम टॉपिक से डेविएट हो जाएंगे, कभी कुछ कभी कुछ कभी कुछ, तो एक सीक्वेंस से ही चलेंगे तो ज्यादा बेटर होगा। The main job of the petals is to attract humming bird. अब हमिंग बर्ड तो हर जगह प्रेजेंट नहीं है ना, तो इंसेक्ट बोल सकते हैं हम, इंसेक्ट और पॉलिनेटिंग एजेंट जिनको पॉलिनेटर भी कहते हैं, कि भैया वो पॉलिनेटिंग एजेंट्स को, इंसेक्ट्स को, बटरफ्लाईज को अपनी तरफ अट्रैक्ट करते हैं, अपनी स्मेल से, अपने कलरफुल ब्यूटी से। अब मैंने क्या कहा था, इनके बीच में ही तो होते हैं ना मेल और फीमेल पार्ट, तो ये इन मेल और फीमेल पार्ट को भी प्रोटेक्ट करते हैं। Petal also protect the stamen and pistil, the parts of the plants needed for reproduction. जो पार्ट्स Reproduction के लिए जरूरी है भैया उसकी प्रोटेक्शन भी बहुत जरूरी है। अब जो Petals हैं उनके बेस पे ग्लैंड्स होती हैं जिनको नेक्टरीज कहते हैं। देखिए लिखा हुआ है कि बहुत ज्यादा नॉलेज हो गई अब। Glands at the base of petals called nectaries. और ये नेक्टर, नेक्टर किसे कहते हैं? फूलों का जो रस होता है उसको कहते हैं नेक्टर, जिसको वो इंसेक्ट चूसने के लिए आते हैं, जिससे शहद बनाती हैं मधुमक्खियां। ये तो बड़ी मजेदार चीज है। तो the nectar, the fragrance and the colour of the petals are what attract the pollinators. ये इनका नेक्टर, इनकी फ्रेग्रेंस, इनका कलर, यही पॉलिनेटर्स को अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है। वो पॉलिनेटर्स इनके ऊपर आके बैठते हैं, पॉलन ग्रेन्स उनके पैरों पे चिपक जाते हैं, स्टिक हो जाते हैं। फिर वही कीड़ा, वही इंसेक्ट उसी स्पीशीज के अगर किसी दूसरे प्लांट पे बैठेगा या उसी पेड़ के किसी दूसरे फ्लावर पे बैठेगा या उसी फ्लावर पे बैठेगा, तो वो पॉलन ग्रेन ट्रांसफर हो जाएंगे उसी की हेल्प से मेल से फीमेल पार्ट पे। इसको हमने क्या बोला, at least male part female part तक तो पहुंचा, फ्यूज नहीं हुआ है अभी, है ना। ह्यूमन बींग्स में fertilization होता है, डायरेक्ट pollination जैसी कोई चीज नहीं होती, बट पेड़ों में पहले मेल पार्ट फीमेल पार्ट तक स्टिग्मा तक पहुंचा है ना।
Fertilization किसको बोलते थे आप? Fertilization हम बोलते हैं fusion of male and female gamete को बोलते हैं। अब मेल और फीमेल गैमेट, फीमेल गैमेट कहां पर है? ओवरी में। और पॉलिन ग्रेन अभी कहां पहुंचा है? पॉलिन ग्रेन अभी पहुंचा है यहां से यहां पर लैंड करा है भैया। ये एंथर हो गया, एंथर से पॉलिन ग्रेन स्टिग्मा पर पहुंचा है किसी भी इंसेक्ट की हेल्प से, जबकि उसे पहुंचना कहां है? यहां पर पहुंचना है, ओवरी पे पहुंचना है, तब जाके fertilization मानेंगे। तो इस प्रोसेस को pollination बोलते हैं जो ह्यूमन बींग्स के अंदर नहीं होता है। समझ पा रहे हैं बात को जी? तो पेड़ों के अंदर यानी कि Floweringplants के अंदर pollination होता है। Transfer of pollen grain from the anther to the stigma with the help of pollinating agent is known as pollination. अभी मैंने बताया था कि उसी फ्लावर पे जाए या उसी प्लांट के किसी दूसरे फ्लावर पे जाए या उसी स्पेशीज के किसी दूसरे प्लांट के फ्लावर पे जाए, इसी बेस पे pollination दो टाइप का बना दिया है, cross pollination, self pollination. बिल्कुल फुद्दू सी चीज है यार। फिलहाल तो ये था पेटल्स का पर्पस, ये थे पेटल्स। पेटल्स या कोई फ्लावर 14 फरवरी के लिए नहीं बनाया गया है। I hope आप इस बात का मतलब समझ गए होंगे, यू आर मैच्योर इनफ। <laughs> ठीक है, चलिए आगे पढ़ते हैं। तो there are two types of flower. अब भाई क्या हो रहा था, अभी तक जो मैंने आपको फ्लावर दिखाया इसके अंदर आप देख पा रहे हैं कई सारे मेल पार्ट हैं और एक फीमेल पार्ट है बीच में। लेकिन दुनिया में कुछ फ्लावर ऐसे भी होते हैं जिनके अंदर या तो सिर्फ मेल पार्ट होता है या सिर्फ फीमेल पार्ट होता है, यानी कि उनके अंदर सिर्फ सिंगल रिप्रोडक्टिव पार्ट प्रेजेंट होता है, आइदर मेल और फीमेल। कुछ फ्लावर ऐसे होते हैं जिनके अंदर both male and female parts are present. तो those flowers which have both male and female parts as well are known as bisexual. और जिनके पास सिर्फ एक पार्ट है, आइदर मैन पार्ट या आइदर मेल पार्ट और female part, are known as unisexual, because उनके पास सिर्फ सिंगल सेक्स है। तो यूनिसेक्सुअल, अब इसका एग्जांपल और मैं आपको बताऊं, सीबीएसई ने कम से कम 5 बार ये सवाल भी पूछा है पिछले, अगर मैं 10-12 सालों का रिकॉर्ड लेकर चलता हूं तो, तो साथ में क्वेश्चन भी प्रिपेयर करते चलिए, क्या इंपॉर्टेंट है क्या इंपॉर्टेंट नहीं है ये भी मैं आपको बताता चल रहा हूं। नोट्स बनाइए अपने, स्क्रीनशॉट लीजिए और इसको एक बार बस रिवाइज, क्योंकि मैं लेक्चर में जब इतना आपको समझा रहा हूं तो मुझे नहीं लगता कि इतने बुद्धू आप हैं कि इसको 4 बार 10 बार पढ़ने की जरूरत पड़ेगी। एक बार अभी आप पढ़ रहे हैं, एक बार रिवीजन कर लीजिए और एक बार आप अपने एग्जाम से पहले कर लीजिए, दैट्स ऑल। राइटिंग स्किल तो आपको थोड़े आंसर राइटिंग बस प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। सैंपल पेपर सॉल्व करिए, क्वेश्चन उठाइए कहीं से भी निकालिए और क्वेश्चंस लगाइए लेक्चर देखने के बाद। तो कोई क्वेश्चन मुझे लगता नहीं है आपको ऐसा मिलेगा जिसका आंसर आपको नहीं आएगा इस लेक्चर को देखने के बाद। तो unisexual, a flower that contains either male और female reproductive part. For example, अब एग्जांपल बहुत इंपॉर्टेंट है, पपाया एंड वाटरमेलन, याद रखिए भाई। Papaya and watermelons are the flowers, या उनके फ्लावर भी, पपाया तो सर फ्रूट है, आप तो फ्लावर बोल रहे हैं, मैं बोल रहा हूं पपाया का फ्लावर और वाटरमेलन का फ्लावर जो आएगा उसके अंदर या तो सिर्फ मेल पार्ट आपको देखने को मिलेगा या सिर्फ फीमेल पार्ट आपको देखने को मिलेगा। बाइसेक्सुअल जिसमें दोनों पार्ट होते हैं, एग्जाम्पल हिबिस्कस है, रोज है, मस्टर्ड है, मैंगो है, ये सारे आपको मिलेंगे बाइसेक्सुअल।
दूसरी बात, जिनके अंदर सिर्फ Stamen प्रेजेंट होता है उसको स्टेमिनेट फ्लावर भी कहते हैं, आपको डायग्राम में दिखाई दे ही रहा है। जिनके अंदर सिर्फ फीमेल पार्ट यानी कि Pistil प्रेजेंट होता है उनको पिस्टिलेट फ्लावर कहते हैं। जिनके पास दोनों होते हैं that is these are called bisexual flower. Pollination मैंने आपको पहले समझा दिया था, बट फिर से देख लेते हैं। ये कोई मधुमक्खी है जो किसी फ्लावर के मेल पार्ट पे बैठी थी, मेल पार्ट पर यहां बैठी थी, फीमेल पार्ट पे भी बैठी, मान लो बैठी गई होगी, मगर फीमेल पार्ट पे पॉलिन ग्रेन थोड़ी है, तो मेल पार्ट से पॉलिन ग्रेन उसके पैरों पर चिपक गए क्योंकि वो थोड़े स्टिकी होते हैं। अगर आप किसी फ्लावर को छुएंगे तो आपका जो कहना चाहिए, आपका जो हाथ है, हाथ किसी फ्लावर को आप छू के देखिए तो आपके हाथ भी थोड़ा सा कलर येलो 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 हो जाएगा, क्योंकि जो पॉलिन ग्रेन का कलर है वो थोड़ा येलोइश ही होता है और वो आसानी से किसी दूसरी चीज पे चिपक जाते हैं pollination के लिए। नेचर ही ऐसा है। किसी फ्लावर को आप छुइए तो आपके हाथ में स्मेल भी आएगी, अच्छी फ्रेग्रेंस भी आएगी। और दूसरा, आपके हाथ में अगर थोड़ा हिबिस्कस वगैरह अगर आप छुएंगे तो येलो येलोइश थोड़ा सा कलर हो जाएगा, वो पॉलिन ग्रेन्स आपके हाथ पे स्टिक कर गए। तो अब यही इंसेक्ट जाके किसी दूसरे फ्लावर पे बैठता है। तो इस अब स्टिग्मा भी मैंने आपको क्या बताया था, वही मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा था। स्टिग्मा भी स्टिकी होती है, तो ये उसके पैरों से पॉलिन ग्रेन को अपने ऊपर चिपका लेगी, यानी कि पॉलिन ग्रेन ट्रांसफर हो गए मेल पार्ट से फीमेल पार्ट पे, बट स्पीशीज वही रहना चाहिए। कहने का मतलब मेरा ये है कि मान लीजिए ये हिबिस्कस का पौधा भी आपको दिखाई दे रहा है या गुलाब का पौधा आपको दिखाई दे रहा है, रोज का। अब रोज से वो गुआवा वाले फ्लावर पे जाके बैठ गया तो क्या होगा, गुआवा जो होगा, जब भी जो भी गुआवा आएगा, अमरूद आएगा, वो क्या ऐसा हुआ उसके अंदर गुलाब की खुशबू आ रही होगी, या गुलाब या अमरूद के अंदर गुलाब का पौधा निकल रहा है, ऐसा हो सकता है। यानी कि स्पेशीज सेम, जैसे भी डॉगी से डॉगी का ही तो बच्चा होगा, बंदर से बंदर का ही बच्चा होगा, है ना। आप शेर पता लगा, आपको लग रहा है शेर है और वो शेर किसी आ, कहना चाहिए डॉग के बच्चे को लेके घूम रहा है, ये तो मेरा शेर है जिसको तो हम पपी कहते हैं, ऐसा पॉसिबल नहीं है। स्पेशीज अगर चेंज हो जाएगी तो वो जो pollination या जो fertilization है वो पॉसिबल नहीं हो पाएगा, यानी कि फिर वो पॉलिन ग्रेन डेड हो जाएंगे, फिर उसका कोई मतलब नहीं है, वो fertilization का फेलियर केस कहलाएगा, फेलियर हो जाएगा वहां पर। समझ आ गई होगी आपको मेरी बात। तो अगर उसी स्पेशीज के किसी दूसरे फ्लावर पर जाके ये मधुमक्खी बैठेगी तो वो पॉलिन ग्रेन उसके फीमेल पार्ट पे लैंड करेंगे। तो मेल पार्ट से फीमेल पार्ट तक पॉलिन ग्रेन का जाना, चाहे वो उसी फ्लावर पे हो, इसी से इसी फ्लावर पे आ जाए, पॉसिबल है, या उसी पेड़ के किसी दूसरे फ्लावर पे आ जाए, या उसी स्पीशीज के किसी दूसरे पेड़ के किसी फ्लावर पे आ जाए। समझ पा रहे बात को? तो इसी बेस पे सेल्फ pollination cross pollination बनाया गया है, और ये सक्सेसफुली तभी होगा जब स्पेशीज सेम हो, इस बात को याद रखिएगा। तो transfer of pollen grain from the anther to the stigma of the flower is known as pollination. बड़ी सिंपल सी बात है यार, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं, इतना मैंने फिर भी बहुत डिटेल में आपको ये समझा दिया। अब देखिए क्या है self pollination and cross pollination. अगर एंथर से पॉलिन ग्रेन उसी फ्लावर के मेल पार्ट से उसी फ्लावर के फीमेल पार्ट पे लैंड कर जाएं, तो वो सेल्फ pollination कहलाएगा। डेफिनेशन याद कर लीजिए, याद आपको याद हो ही जाएगी। The transfer of pollen grain from the anther to the stigma of the same flower is known as self pollination. और if the transfer of pollen grain from the anther to the stigma of the another to the another flower of the same plant or another flower of the another plant, this is known as cross pollination. The transfer of pollen grain from the anther to the stigma of another flower or another flower of a different plant of the same species, भैया स्पीशीज सेम होनी चाहिए। It is carried out with the help of external agent. ये कौन करेगा? जैसे insect, birds, winds and water. तो बारिश वारिश होगी, पानी गिरता है, पानी के जो छींटे होते हैं वो इधर उधर जाते हैं। पॉलन ग्रेन बड़ी हल्की सी चीज है, तो वो मेल और फीमेल हवाएं चलती हैं, मेल फीमेल पार्ट आपस में टकरा जाते हैं, वो स्टिग्मा पे स्टिक कर जाते हैं। तो हवा और पानी भी पॉलिनेटिंग एजेंट है, याद रखिएगा। बाकी बर्ड्स और इंसेक्ट तो है ही है। तो ये था टू टाइप्स का pollination. इस पे भी क्वेश्चन बहुत बार आया है, सेल्फ pollination, cross pollination, तो इसको भी आप रेडी कर लें। अब आया है भैया, ये बताइए pollination तो हो गया, यानी कि पॉलिन ग्रेन स्टिग्मा तक तो पहुंच गया। अब ये जूम करके देखा, यहां तक तो आ गया, इसके बाद क्या हो रहा होगा? तो एज अ स्टूडेंट मैं पता है क्या समझता था, मैं ये समझता था कि ये जो पॉलिन ग्रेन है ये इसके अंदर गिर जाता होगा और सीधे यहाँ पे लैंड कर जाता होगा। स्टिग्मा पे तो आ गया, वो ट्यूब में गिरेगा और सीधे ओवरी तक पहुंच जाएगा छलांग मार के। तो सवाल ये है कि जब आप छत से नीचे उतर के आते हैं तो क्या सीधे छत से छलांग लगाते हैं नीचे ग्राउंड फ्लोर के लिए? ऐसा तो नहीं है ना जी। सेम उसी तरीके से भाई आप सीढ़ियों का इस्तेमाल करते हैं, सीढ़ियों पे ग्रिल्स लगे होते हैं ताकि आप उसमें से भी इधर उधर ना गिर जाएं। ग्रिल्स या सपोर्ट लगी होती है ना प्रोटेक्शन के लिए, वरना बच्चे इधर उधर गिर जाएंगे, रोज सीढ़ियों पे से बच्चे गिरेंगे, छोटे बच्चे होते हैं घर पे, बड़े शैतान। वही प्रोसेस यहाँ पर है भैया, जेड प्लस सिक्योरिटी में चलता है पॉलिन ग्रेन। पॉलिन ग्रेन कह रहा है मैं ऐसे नहीं जाऊंगा, पॉलिन ग्रेन कह रहा है मैं पहले अपने आप एक सिक्योरिटी डेवलप करूंगा, उसके साथ में उसकी प्रोटेक्शन में चलूंगा मैं। मैं ये क्यों बोल रहा हूं, इससे क्या मतलब है, चलिए समझते हैं। तो पहले मैं आपको बता दूं, pollination is a pre fertilization process, यानी कि fertilization से पहले pollination होता है। अब मैं ये क्यों बोल रहा हूं, सीबीएसई ने इस पे भी सवाल पूछे हैं। और fertilization is a post pollination process, fertilization pollination के बाद होगा और pollination fertilization से पहले होगा। तो ये प्री पोस्ट का चक्कर भी तैयार कर लीजिए। एक एक चीज मैं आपको यहाँ पे समझा रहा हूँ, एक एक चीज, ठीक है। Fertilization क्या है, तो हम जानते हैं मेल सर, मेल और फीमेल गैमेट का फ्यूजन होता है यार, सिंपली इसको fertilization कहते हैं, इसमें कोई बड़ी बात नहीं। हाँ बिल्कुल सही है, आप ये लिख के आ सकते हैं बिंदास। The fusion of male and female gamete is known as fertilization to form zygote. और जाइगोट बनता है, फिर जाइगोट वो धीरे धीरे डेवलप होता है और उससे फिर वो न्यू बॉर्न बेबी बन जाता है। चाहे वो प्लांट का केस हो, प्लांट के केस में बच्चे कौन होते हैं, सीड्स होते हैं, और ह्यूमन बींग्स के तो इन्फेंट कहलाते हैं। तो पहले जाइगोट बनता है दोनों केस में। अब कहानी सुनिए आप लोग ध्यान से। जब पॉलिन ग्रेन यहां पे लैंड करेगा तो पॉलिन ग्रेन जर्मिनेट करेगा, यानी कि वो भी उगना स्टार्ट हो जाएगा और उसमें से एक ट्यूब डेवलप हो जाएगी। ये जो ट्यूब आपको दिखाई दे रही है, this is known as pollen tube. अच्छा सर ठीक है, बात समझ में आ गई। सवाल, चलिए एज अ स्टूडेंट मैं ये सवाल खुद से पूछा, फिर एज अ टीचर मैंने इसका आंसर बनाया कि सर ये आपका आ, कहना चाहिए फीमेल पार्ट कम, थर्मोफ्लास्क ज्यादा लग रही है जो केमिस्ट्री लैब में रखी होती है। चलो अभी एज्यूम कर लो, यहाँ पे पॉलन ग्रेन लैंड करा, आपने कहा डायरेक्ट नहीं गिरेगा, चलिए बात समझ में आ गई। पॉलन ट्यूब जनरेट होगी, पॉलन ट्यूब सर इधर भी तो उग सकती थी, पॉलन ट्यूब को कैसे पता चला कि नीचे ही जाना है, और ऐसे घूम के यूँ करके और इसमें जाके एंटर हो जाती है वो पॉलन ट्यूब, जैसा कि आप इस डायग्राम में देख पा रहे होंगे, यहाँ से घूमी यहाँ से घूमी। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हायर लेवल का क्वेश्चन है, डीप स्टडी करनी पड़ेगी। कोई क्वेश्चन ऐसा बचना नहीं चाहिए जो आपके माइंड में आया और उसका आंसर आपको ना मिले। इस लेवल तक अगर आप पढ़ाई कर रहे हैं Class10 में, तब आपकी मैं समझता हूं एब्स्ट्रैक्टिव अप्रोच है, अदरवाइज रट्टू वाली अप्रोच तो फिर उससे काम नहीं बनेगा। ठीक, अब इन सवालों के जवाब मैं दूँगा आपको। पॉलन ग्रेन, पॉलन ट्यूब के ऊपर, सॉरी पॉलन ग्रेन जो है वो स्टिग्मा के ऊपर लैंड करा with the help of pollination, with the help of any pollinator या पॉलिनेटिंग एजेंट। उस ट्यूब की ग्रोथ हुई, यानी कि उसमें वो जर्मिनेट हुआ और उसके अंदर पॉलन ट्यूब निकल आई। विद पॉलन ट्यूब ओवरी की तरफ ही क्यों ग्रो कर रही है? अब इसका मैं आपको थोड़ा सा एक एग्जांपल देना चाह रहा हूं। मेरे पास एक फ्लावर पॉट था, इसमें कोई फ्लावर पॉट कह लीजिए या छोटा सा कोई प्लांट पॉट था, इसमें कोई ये पौधा था, इसका शूट सिस्टम ऊपर की तरफ ग्रो कर रहा था और इसका जो रूट्स हैं वो नीचे की तरफ ग्रो कर रही थी, यानी कि मैं कहूं इसका जो शूट सिस्टम है वो सन जिधर से निकलता है ऊपर से, सही बात है ना, आसमान से, स्पेस से, तो ये उधर की तरफ ग्रो कर रहा है और इसकी जो जड़ें हैं वो सन के अपोजिट ग्रो कर रही हैं। दूसरी बात कर रहे हैं, जो इसका शूट सिस्टम है वो ग्रेविटी के अगेंस्ट जा रहा है, ग्रेविटी नीचे लगती है, और जो रूट्स हैं इसकी वो ग्रेविटी की साइड जा रही है। सही है, बात समझ में आ गई। मैंने क्या किया, थोड़ी सी मेरे दिमाग में खुरापात सी दौड़ी, है ना, ऑब्वियस सी बात है, दिमाग में मेरे कुछ हुआ, मैंने कहा इसको उल्टा कर देते हैं, मतलब इसको लिटा देते हैं हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में। हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में जब मैंने इस पौधे को लिटाया तो कुछ ऐसा हो जाएगा। हाँ सर हो जाएगा। तो क्या इसकी ग्रोथ सीधी होगी अब ऐसे, यानी कि ये बढ़ता जाएगा, और इसकी जड़ें क्या इससे बाहर निकल आएँगी, या मान लो फ्लावर पॉट को बड़ा कर देते हैं, ये इस तरीके से इसकी जड़ें आ जाएँगी। लेकिन पता ये चला ऐसा नहीं होगा। कैसा होगा तो और क्यों होगा उस पर बात करेंगे। अभी आप ये कहानी ध्यान से सुनते जाइए, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। ठीक है सर, समझ में आ गई बात। सो, क्या करें, ये एक फ्लावर पॉट था, कुछ ही देर के बाद आप पाएंगे, कुछ ही देर के बाद नहीं, कुछ दिनों के बाद ये पौधा ऊपर की तरफ मुड़ना स्टार्ट कर देगा, पक्की बात है। और इसकी जो जड़ें हैं वो नीचे की तरफ मुड़ना स्टार्ट कर देंगी। ये क्या गेम है, ये क्या हो रहा है, क्या सोचा है आपने कभी ऐसा? ये कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन का पार्ट है जो चैप्टर आपके सिलेबस से डिलीट कर दिया गया है, बट बहुत इंपॉर्टेंट था। शूट सिस्टम को कैसे पता चला कि हमें ऊपर ही जाना है, रूट सिस्टम को कैसे पता चला हमें वर्टिकली डाउनवर्ड ही जाना है, ग्रेविटी के डायरेक्शन में जाना है, और शूट सिस्टम को कैसे पता चला कि हमें ग्रेविटी के अगेंस्ट जाना है या सनलाइट की तरफ जाना है? तो एक हार्मोन है जो इसको कंट्रोल करता है, इसकी ग्रोथ को, ऑक्सिन कहते हैं उसको, यानी कि हार्मोन का कुछ चक्कर है, हार्मोन पता लगाता है, यानी कि हार्मोन सेंस करता है सनलाइट को, और उसी की वजह से उसकी ग्रोथ ठीक है कंट्रोल हो रही है। बहुत सारे हार्मोन्स होते हैं, ऑक्सिन होता है, गिब्रेलिन्स होता है, साइटोकाइनिन्स होता है, एब्सिसिक एसिड होता है, बट अभी वो अभी यहाँ हमारा टॉपिक नहीं है। फिलहाल जब किसी प्लांट का कोई ग्रोथ मूवमेंट किसी एक्सटर्नल स्टिमुलस के रिस्पेक्ट में होता है, जैसे सनलाइट के रिस्पेक्ट में मूवमेंट हो रहा है, ये सनलाइट यहां से आ रही है तो ये सनलाइट की तरफ मुड़ गए भाई साहब, और ये सनलाइट के अपोजिट जा रहा है। जो भी ग्रोथ मूवमेंट एक्सटर्नल स्टिमुलस के रिस्पेक्ट में होगा उसको कहते हैं ट्रॉपिक मूवमेंट। और अगर वो स्टिमुलस की डायरेक्शन में जाए तो पॉजिटिव ट्रॉपिक मूवमेंट, और अगर वो उसके अपोजिट जाए, जैसे जड़ें हैं वो सनलाइट के अपोजिट जा रही हैं, तो वो निगेटिव ट्रॉपिक मूवमेंट कहलाएगा सनलाइट के रिस्पेक्ट में। अब पानी के रिस्पेक्ट में देख लीजिए, पानी जमीन के नीचे होता है, तो जो शूट सिस्टम है उसका पॉजिटिव निगेटिव हाइड्रोट्रोपिज्म कहलाएगा। निगेटिव क्योंकि पानी के अपोजिट जा रहा है, किसके रिस्पेक्ट में जा रहा है, पानी के, तो हाइड्रोट्रोपिज्म हो गया। और जो जड़ें हैं वो पानी के पॉजिटिव रिस्पेक्ट में जा रही है, यानी कि जहां पानी है वो वहीं जाएंगे नीचे, तो वो पॉजिटिव हाइड्रोट्रोपिज्म को शो कर रहे हैं। अब सनलाइट के रिस्पेक्ट में बात करें तो जो हमारा शूट सिस्टम है जो ऊपर जा रहा था, ये आपका पॉजिटिव फोटोट्रोपिज्म शो कर रहा है। पॉजिटिव फोटोट्रोपिज्म, पॉजिटिव क्योंकि सनलाइट की डायरेक्शन में जा रहा है, और सनलाइट है तो फोटोट्रोपिज्म, ट्रॉपिक मूवमेंट कहते हैं ग्रोथ मूवमेंट को जो स्टिमुलस के रिस्पेक्ट में होता है। सर हाँ कुछ तो चक्कर समझ में आया, बट ये क्या चीज है जो यहाँ पे आप ये क्यों समझा रहे हैं? अब सुनिए असली कहानी। ये जो ओवरी है इसमें से एक केमिकल रिलीज होता है, एक शुगर रिलीज होती है, वो शुगर इस पॉलन ग्रेन को स्टिमुलेट करती है अपनी तरफ, और ये उस केमिकल को सेंस करके उसी की तरफ ग्रोथ मूवमेंट दिखाता है। यानी कि सर ये पॉजिटिव मूवमेंट हुआ, बिल्कुल सही क्योंकि ये केमिकल, लेकिन सर कौन सा पॉजिटिव मूवमेंट होगा ये हमें समझ में नहीं आ रहा। पॉजिटिव तो समझ में आ गया कि स्टिमुलस की तरफ जा रहा है, अगर ये केमिकल से अपोजिट जाता नेगेटिव ट्रॉपिक मूवमेंट हो जाता, बट सनलाइट को बोला आपने फोटोट्रोपिज्म, पानी को बोला आपने हाइड्रोट्रोपिज्म, तो ये केमिकल के रिस्पेक्ट में या किसी हार्मोन के रिस्पेक्ट में अगर कोई मूवमेंट होगा, इसीलिए इसको कहते हैं Chemotropism. टेंथ क्लास की किसी लेवल की किताब में ये छपा हुआ आपको नहीं मिलेगा।
हाँ, कंट्रोल कोऑर्डिनेशन वाले चैप्टर में होगा Chemotropism के एग्जाम्पल में, बट ये Reproduction वाले चैप्टर में कहीं भी नहीं दिया गया है आपको। इस लेवल पे आपको जाना है, इस लेवल पे हमें पढ़ाई करनी है, तब जाके चीजें समझ में आएंगी। अब पूरी कहानी को जल्दी से रिपीट करेंगे कि पॉलन ग्रेन स्टिग्मा के ऊपर लैंड हुआ, ओवरी से एक केमिकल रिलीज होता है, वो उसको स्टिमुलेट करता है, उसमें pollen grain, pollen tube generate होती है और पॉलन ट्यूब अपना ग्रोथ मूवमेंट शो करती है पॉजिटिवली उस केमिकल की तरफ, और वो धीरे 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 ओवरी के अंदर पहुंच जाता है, यानी कि वो उसको एड्रेस बता रहा है पूरा कि इधर आना है भैया, इधर से केमिकल रिलीज हो रहा है, इधर की तरफ जाना है। इसको हम कहेंगे Chemotropism. Pollen tube shows positive chemotropism towards ovary due to that chemical. Chemical का नेम अभी मैं रिकॉल नहीं कर पा रहा हूं, थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है, उसकी अभी जरूरत भी नहीं है। ठीक हो गई बात। तो पूरी प्रोटेक्शन के साथ ये जो आपको दिख रहा है ना मेल जर्म सेल, ये इसके अंदर धीरे धीरे यहां से बढ़ता हुआ आएगा और पॉलन ट्यूब यहां से क्या होगी, डिफ्यूज हो जाएगी और ये पॉलन ग्रेन निकल के इसके अंदर चला जाएगा और फीमेल गैमेट यानी कि ओवम के साथ फ्यूज हो जाएगा और ये आपका हो गया fertilization, जो मुझे एक मिनट में पढ़ाना चाहिए था, ये एक मिनट में पढ़ा देते हैं टीचर, जिसपे हमने इतना लंबा चौड़ा डिस्कशन किया। तो गेम इस बात का है। तो I hope आपको ये fertilization का पूरा प्रोसेस समझ में आ गया होगा कि fertilization पहले pollination होगा, पॉलन ग्रेन लैंड करेगा स्टिग्मा पे और फिर वो जो पॉलन ट्यूब है वो जनरेट करेगी और एक केमिकल के रिस्पेक्ट में ट्रॉपिक मूवमेंट करेगी पॉजिटिव वाला, और उस केमिकल की वजह से उसको रास्ता मिलेगा और जो उसका ग्रोथ मूवमेंट है वो इधर उधर कहीं नहीं जाएगा, सीधे जाके ओवरी के अंदर जाएगा। तो ये थी बात, असली बात। अब इसके आगे हम लोग डिस्कस करेंगे जितना भी हमने पढ़ा है, इसको लिख के कैसे आएंगे एग्जाम में। सर एग्जाम में लिख के कैसे आएंगे, तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, एज it is आपको ये पूरा मिल जाएगा। बट एक सर सवाल मेरे मन में और आ रहा है कि pollination हो गया, फिर fertilization हो, fertilization के बाद क्या होता होगा? तो fertilization के बाद मैं आपको बता देता हूं क्या होता होगा। होता यह है कि फिर वो ओवरी ग्रो करती रहती है, मतलब उसके अंदर जैसे मदर के यूटेरस के अंदर वो बच्चा बड़ा होता रहता है और मदर से अपना खाना पीना लेता रहता है प्लेसेंटा के थ्रू। तो यहां भी प्लेसेंटा होता है, ये जो शायद आपको इस वाले डायग्राम में देखने को मिला था, इस डायग्राम में ये देख रहे हैं प्लेसेंटा। तो प्लेसेंटा वो पार्ट होता है मदर के अंदर, वो टिश्यू होता है जो मदर के पेट से बच्चे तक खाना पहुंचाता है, बच्चे तक। तो ये प्लेसेंटा है। तो जो भी फ्लावर के अंदर वो खाना आता होगा स्टार्च की फॉर्म में, ग्लूकोज की फॉर्म में, जो प्लांट फोटोसिंथेसिस करके भेजता होगा, तो वो उस बच्चे तक पहुंचता होगा और ओवरी में भी स्टोर हो रहा होगा। तो फिर वो ओवरी धीरे धीरे ग्रो होती है, सेपल सारे सूख जाते हैं, ये सेपल सारे सूख जाते हैं, ड्राई हो जाते हैं और गिर जाते हैं। पेटल सारे सूख जाते हैं, फूल की पत्तियां, मेल पार्ट और ये जो ऊपर का ये जो आपको स्टिग्मा और स्टाइल दिख रहा है, ये सारे फॉल ऑफ हो जाते हैं। फिर सर बचेगा क्या? सिर्फ बचेगा ओवरी और उसके अंदर जो ओव्यूल है।
फिर सर वो क्या होगा, उसका क्या होगा? तो उसको देखने के लिए मैं आपको बताऊं, जो उसका ओव्यूल है, यानी कि वो उसका बच्चा है, जाइगोट, सॉरी जो जाइगोट बन चुका था ना ओव्यूल में, बोलो ओव्यूल के अंदर जो है मेल और फीमेल गैमेट का जो फ्यूजन हुआ था जाइगोट, वो जाइगोट बड़ा होके मतलब ग्रोथ होके बीज बन जाएगा, सीड। यानी कि जो हम फलों के अंदर बीज देखते हैं वो पेड़ों के बच्चे हैं। अगर उस सीड को आप किसी फेवरेबल कंडीशन में लगा दो तो फिर वो बच्चा ग्रो करना स्टार्ट कर देगा। इंसानों के बच्चों की तरह नहीं है कि अगर इंसान का बच्चा दुनिया में आता है तो वो, वो ग्रो करता ही करता है, क्योंकि हम उसे खाना पीना नरिशमेंट करते हैं ना उसका। इसी तरीके से बीजों का नहीं करते, कोई बीज को हम खुद खा जाते हैं, <laughs> पेड़ों के बच्चों को हम खुद खा जाते हैं। चना एक बीज है, बीन एक बीज है, दालें बीज हैं, है ना, तो उनको हम खुद खा लेते हैं क्योंकि उसमें फूड स्टोर होता है। बट अगर आप उनको फेवरेबल कंडीशन में ग्रो कर दें, गेहूं का पौधा, चावल का पौधा, तो वो धान या पैडी की फॉर्म में निकल आएगा फेवरेबल कंडीशन के अंदर। सर ओवरी का क्या होगा? ओवरी तो ही फ्रूट है, यानी कि अगर हम फ्रूट खा रहे हैं तो हम ओवरी खा रहे हैं। और बाप रे, ये क्या बता दिया सर, आज के बाद तो बड़ा खाना मुश्किल हो जाएगा, ओवरी खाते हैं हम। यस रियली, जो फ्रूट है actually they are the ovaries of plant या ओवरीज ऑफ फ्लावर या ovaries of female part. Female part में तो होती है ओवरी। <laughs> ठीक है, तो एप्पल खा रहे हैं, एप्पल एक ओवरी है, अमरूद खा रहे हैं, अमरूद एक ओवरी है, और जो उसके अंदर जो बीज निकल रहे चीकू ओवरी है। तो अब उसके अंदर जो बीज निकल रहे हैं वो उनके बच्चे हैं। ओव्यूल जो है वो टफ कोट बना लेता है सीड को प्रोटेक्ट करने के लिए, बच्चे को प्रोटेक्ट करने के लिए। जो बाहर से जो हार्ड कवर होता है सीड का, वो सीड नहीं है, सीड उसके अंदर होता है। ठीक है, तो इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इसको बहुत ध्यान से पढ़ लीजिए। Pollen grain produce in the anther are transfer to the stigma of the same flower और stigma of the another flower, जब वो ट्रांसफर हो जाएगा। A male gamete present in the pollen grain moves down the pollen tube. Pollen tube के अंदर वो धीरे धीरे नीचे जाएगा। The pollen tube enter the ovule, pollen tube ovule में एंटर करेगी ओवरी के अंदर, where the male gamete combine with the female gamete. Male gamete female gamete से कंबाइन कर जाएगा जो ओव्यूल के अंदर प्रेजेंट था, और एक फर्टिलाइज्ड एग बना लेगा। फर्टिलाइज्ड एग बोल लो या जाइगोट बोल लो, बात तो एक ही है। उसके बाद वो जाइगोट डिवाइड करता रहेगा, जैसे जाइगोट एम्ब्रियो बनता है, एम्ब्रियो से फीटस बनता है, फीटस से इन्फेंट बनता है, इसी तरीके से फ्लावर के अंदर भी या प्लांट्स के अंदर भी जाइगोट डिवाइड होगा, एम्ब्रियो बनाएगा ओव्यूल के अंदर। The ovule develops tough coat, ovule tough coat में डेवलप हो जाएगा and changes into seed gradually, और फिर वो सीड बन जाएगा, बीज बन जाएगा। ओवरी ग्रोज रैपिडली, और ओवरीज रैपिडली ग्रोज करती रहेगी, और याद रखिए ये वर्ड याद रखिए, फ्रूट में बदल जाएगी वो, फ्रूट में। Ovaries grows into the fruit and zygote grows into the seeds. और बाकी के जो सारे पार्ट थे उसके वो सूख के ड्राइड ऑफ होके नीचे गिर जाएंगे, बात खत्म। अब जो बच्चा है, या तो आप उस बच्चे को लाके, यानी कि चने, दाल, बीन्स अपने किचन में डब्बे में पैक कर दो, यानी कि फेवरेबल कंडीशन नहीं है, वो बच्चों को आप खा लोगे। लेकिन अगर उसे आप क्या करो, कहीं जमीन में लगा दो तो वो उगाएंगे। उगाते कि नहीं उगाते हैं? उसी को germination कहते हैं। germination यानी कि उन बच्चों की ग्रोथ हमारे अकॉर्डिंग होगी, लेकिन अगर एक इंसान का बच्चे का बर्थ हो जाएगा तो वो तो ग्रेजुअली ग्रोथ करेगा ही करेगा, अगर उसे न्यूट्रिएंट मिलते हैं तो, अदरवाइज वो भी मर जाएगा।
इसी तरीके से ये मरते नहीं है, इसमें डोरमेंसी अप्लाई हो जाती है, लंबा टॉपिक है, अभी बात को यहीं तक रखेंगे, ठीक है। तो germination is usually the growth of a plant content within a seed. Seed के अंदर जो छोटा सा प्लांट है, बेबी प्लांट, उसकी जब ग्रोथ होती है उसी को हम germination कहते हैं। It results in the formation of seedling, इससे सीडलिंग बनता है, फिर वो सीडलिंग धीरे धीरे ग्रोथ करता है। It is also the process of reactivation of metabolic machinery. जब जो बीज बन जाता है उसकी मेटाबॉलिक मशीनरी स्विच ऑफ हो जाती है। चना है, चने को आप सूखे चने होते हैं आपके किचन में रखे होते हैं, सालों साल रखे रहेंगे कुछ भी नहीं होगा। पानी में डाल के देख लो दो दिन, पानी में डाल के देखो दो दिन, क्या होगा, ग्रो कर जाएंगे, क्योंकि वहां पे कंडीशन फेवरेबल नहीं थी। जैसे वो पानी में आया, सनलाइट मिली, तो उनकी मेटाबॉलिक रिएक्शन एक्टिवेट हो गई। ये इसका मतलब है मेटाबॉलिक मशीनरी उनकी स्टॉप हो जाती है, जैसे ही उनको फेवरेबल कंडीशन मिलती है ग्रो हो जाते हैं बिंदास। Of the seed resulting in the emergence of, अब ये क्या है, रेडिकल एंड प्लूम्यूल। चलो ये देखो जल्दी से, ये बीज लगाया, इसमें से छोटा सा बेबी प्लांट निकला, ये और बड़ा हुआ, ये और बड़ा हुआ, ये, अरे बाप रे ये क्या है, ये जो नीचे वाला जो पार्ट दिख रहा है जिसकी जड़ बन रही है, इस जड़ को रेडिकल कहते हैं, यानी कि ये बड़ी होकर जड़ बनेगी। जैसे कि कुछ ऑटो के पीछे लिखा होता है कि बड़ा होकर ट्रक बनूंगा, हालांकि कभी बन नहीं पाता <laughs> है ना, राहुल में लिख देते बड़ा होकर ट्रक बनूंगा। तो ये जो प्लांट का यानी कि जो सीड को germination के बाद वो पार्ट जो रूट में ग्रोथ करता है that is called radical, और जो इसका अपर पार्ट जो शूट में ग्रो करेगा, शूट सिस्टम बनेगा बड़ा होके, that is called plumule. इस पे भी सीबीएसई ने कम से कम चार पांच बार सवाल पूछ चुकी है, रेडिकल क्या होता है, प्लूम्यूल क्या होता है। तो radicle is a part of the germinated seed which grows into future root, and plumule is a part of germinated seed which grows into future shoot system. लेकिन अब मैं एक बात और आपको बताऊं कि प्लांट जो है तुरंत पैदा होने के बाद, अभी छोटा सा बच्चा ही है, क्या ये फोटोसिंथेसिस करने लगेगा? तुरंत तो नहीं करेगा। फोटोसिंथेसिस नहीं करेगा तो तब तक इसको खाना कहां से मिल रहा है, ये एनर्जी इसके पास कहां से आ रही है? तो वो जो एनर्जी आ रही है वही तो हम, वही तो खाने को हम खा लेते थे। जो दाल है या जो चने हैं उनको हम क्यों खा रहे हैं? क्योंकि उसके अंदर फूड स्टोर होता है। भाई चने खाते हैं हम लोग, है ना, टिक्की इक्की में डाल के चने छोले और वो छोले भटूरे सब खाए जा रहे हैं। तो वो कहाँ से आ रहा है? वो उसके अंदर फूड स्टोर है ना, फूड स्टोर है। तो उस फूड का ही इस्तेमाल करके वो तब तक ग्रो करता रहेगा जब तक वो फोटोसिंथेसिस करने के लायक नहीं हो जाता। कि जैसे एक छोटा सा न्यू बॉर्न बेबी जिसको मदर फीड कराती हैं, वो तब तक खाना नहीं खुद से खा पाएगा जब तक वो खुद कैपेबल ना हो जाए। इसी तरीके से प्लांट्स में होता है। अगर प्लांट को या जो चने के बीज हैं, कोई भी आप ले लीजिए, इसको आप थोड़ा सा क्या करिए, मॉइस्चर में रख दीजिए, बिना मिट्टी के, वो गिरो हो जाएंगे, लेकिन उसके बाद फिर वो वीक होने स्टार्ट हो जाएंगे और फिर वो मर जाएंगे।
क्योंकि वो तब तक ग्रो होते रहेंगे जब तक उनके पास खुद का खाना है। और ये खुद का खाना किसकी फॉर्म में होता है? इन्हीं को हम लोग कॉटिलेडन्स कहते हैं बच्चों। क्या कहते हैं? कॉटिलेडन्स। अब ये कॉटिलेडन सिंगल भी होते हैं, डबल भी होते हैं। चने का पौधा देखोगे बीच में से आधा हो जाता है। दाल जो आधी होती है वो तो ऑलरेडी पूरी वाली दाल भी आती है। बट गेहूं का पौधा और चावल का पौधा अगर आप देखेंगे, या चावल का बीज, जो भी चावल देखते हैं जन, जनरली चावल या गेहूं देखा होगा आपने, उसमें सिर्फ सिंगल पीस होता है, उसको कहते हैं मोनोकॉटिलेडन। तो कॉटिलेडन सीड का वो पार्ट है, जब तक वो फोटोसिंथेसिस के काबिल नहीं हो जाएगा, कैपेबल नहीं हो जाएगा, तब तक वो उसको फूड प्रोवाइड कराएगा, अगर फेवरेबल कंडीशन मिलती है तो। अदरवाइज उस कॉटिलेडन को तो हम ही खा जाते हैं। <laughs> ठीक है, बट ये कॉटिलेडन दो टाइप के होते हैं, वही मैंने अभी बताया था। डबल वाला तो डाइकॉट कहलाएगा, सिंगल वाला तो मोनोकॉट कहलाएगा। लेकिन मैं पौधा देख के बता दूंगा, जो इसका बीज होगा वो मोनोकॉट होगा या डाइकॉट होगा, सिर्फ पौधा देख के। क्या आप बता सकते हैं? आप तो बीज देखेंगे, सर बीज दिखाओ, अगर वो दो पीस में टूट गया तो वो है डाइकॉट, सिंगल पीस रहा तो मोनोकॉट। हम पौधा देख के बता देंगे कि इसका जो बीज होगा वो मोनोकॉट होगा या डाइकॉट होगा। आपको करना सिर्फ इतना सा है, ट्रिक बता रहा हूं, आपको करना सिर्फ इतना, उसकी पत्ती देखनी है, लीफ देखनी है। अगर उसकी लीफ के जो वीन्स होती है ना, वीन्स का नेटवर्क जो है नेट शेप में है, यानी कि जाल की तरह अगर वो बिछी हुई है, लीफ का नेटवर्क एक बन रहा है, तो पक्का जो इसका पौधा होगा वो जो भी इसका बीज बनेगा अगर, तो वो डाइकॉट होगा। और अगर वो लीफ ऐसी है, इसको जूम करके देखा गया इतना पार्ट, उसके जो वीन सिस्टम है वो पैरेलल होगा। गन्ने का पौधा आप देख लीजिए, गेहूं का आप कोई पत्ती ले आइए, या पैडी जिसको धान या जिससे चावल निकलता है उसकी कोई पत्ती आप तोड़ के ले आइए, या आप देखिएगा कहीं भी अगर आपका एक्सपीरियंस होता है, ठीक है ना, अगर आप कहना चाहिए गांव से बिलोंग करते हैं तो खेत वेत में जाके देखिए, अदरवाइज कोई इतनी मुश्किल चीज नहीं है, आप कहीं से भी इसको ले सकते हैं किसी भी गार्डन से। तो अगर उसकी जो लीफ की वीन्स हैं अगर वो पैरेलल अरेंज्ड हैं तो जो उसका बीज बनेगा वो 100% मोनोकॉट होगा। ये नाइन्थ क्लास में पढ़ाया जाता है डाइवर्सिटी इन लिविंग ऑर्गेनिज्म में, हमने आपको बता दिया, समझ में आ गई ये बात। तो this is all about the germination. Plumule radicle का बहुत अच्छे से याद रखिएगा। कॉटिलेडन वो चीज है जो उसको खाना प्रोवाइड कराती है जब तक वो फोटोसिंथेसिस करने के लिए कैपेबल नहीं हो जाता। कॉटिलेडन दो टाइप के मिलेंगे आपको, मोनोकॉट और डाइकॉट। डबल वाले डाइकॉट, सिंगल वाले मोनोकॉट। पहचान मैंने आपको बताई है। तो ये लेक्चर यानी कि प्लांट्स का जितना भी Sexual_reproduction का पार्ट था वो हमने बहुत डिटेल में पढ़ लिया, इससे ज्यादा डिटेल नहीं हो सकता, बहुत डिटेल में पढ़ लिया। अगले लेक्चर से हम बात करेंगे sexual reproduction in human beings, उसके बाद हम कॉन्ट्रासेप्शन और सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीजेस की बात करेंगे। यानी कि मेरे हिसाब से दो लेक्चर में अब ये आने वाले चैप्टर हो जाएगा कंप्लीट। तो पढ़ते रहें, अपना बहुत ख्याल रखें और उसके साथ पढ़ाई करते रहें, अच्छा खाएं अच्छा पिएं, बट पढ़ाई के स्टडी आवर्स आप बढ़ा दीजिए, बहुत बढ़ा दीजिए। एग्जाम बिल्कुल आ चुके हैं तो पढ़ते रहिए। कोई भी प्रॉब्लम आए तो हम लोग आपसे डिस्कस कर सकते हैं। मैंने अपना ईमेल या जीमेल प्रोवाइड करता हूं हर लेक्चर के डिस्क्रिप्शन में, तो उस पर आप मुझे डायरेक्टली भी कांटेक्ट कर सकते हैं किसी भी गाइडेंस के लिए। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।